किसी भी product या service को बेचने के लिए मार्केट में जगह बनाना एक बहुत बड़ा चैलेंज है और अपने टारगेटेड क्लाइंट तक उस इंफॉर्मेशन को पहुंचाना एक बहुत बड़ा टास्क है। product को मार्केट में बेचने के लिए उसकी branding, promotion, advertisement and marketing पर बहुत अधिक पैसा खर्च किया जाता है और विज्ञापन पर बहुत अधिक पैसा खर्च करने के बाद भी जब रिजल्ट नहीं आता तो बिजनेसमैन मायूस हो जाता है, जिसकी वजह से या तो वो विज्ञापन पर खर्चा कम कर देता है या विज्ञापन करना बंद कर देता है और उसका सीधा प्रभाव sales पर पड़ता है। इसलिए समझना बहुत जरूरी है कि जिस product या service का आप advertisement करने जा रहे हैं उसका राइट कंज्यूमर, बायर या क्लाइंट कौन है। मतलब यह समझना होगा कि उस कंज्यूमर का एज ग्रुप क्या है, जेंडर क्या है, बाइंग कैपेसिटी क्या है, कल्चर क्या है, नेचर ऑफ थिंकिंग क्या है, लेवल ऑफ एजुकेशन क्या है, ताकि आप ये डिसाइड कर पाएं कि किस तरह का विज्ञापन डिजाइन किया जाना चाहिए। टारगेटेड कस्टमर और उसकी साइकोलॉजी को समझने के बाद यह समझना जरूरी है कि किस तरह का विज्ञापन डिजाइन किया जाए ताकि वो व्यक्ति सही तरीके से प्रभावित हो सके और उस विज्ञापन से मिलने वाला रिजल्ट बहुत अधिक हो। नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO Metas Overseas Limited. आज मैं आपको बताता हूं कि अपने product या सर्विसेज को advertise करने के लिए जब आप अपने विज्ञापन को डिजाइन करें तो किन फैक्टर्स को आपको ध्यान में रखना चाहिए, जिससे आपके product या सर्विसेज की पहचान ग्राहक के मन में छाप के रूप में पड़ जाए और जब भी वो product खरीदे या किसी को भी रेकमेंड करे तो सबसे पहले उसके मन में आपका नाम, आपका product या आपकी service आनी चाहिए। कुछ companies product information based advertisement design करती हैं, जैसे टाटा टी, इसमें लौंग है, तुलसी है, इलायची है और साथ ही साथ उसमें क्या इंग्रेडिएंट से होने वाले बेनिफिट हैं इसके बारे में विशेष रूप से बताती है, जिसकी वजह से ग्राहक के मन में टाटा टी के प्रति एक विश्वसनीयता बढ़ जाती है। जैसे वीको टर्मरिक नहीं कॉस्मेटिक, यह है आयुर्वेदिक क्रीम। वीको टर्मरिक ने बताया कि यह कॉस्मेटिक नहीं है, इसमें आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों का संगम किया गया है, तो आपको मिलने वाला रिजल्ट कई गुना बेहतर होगा। प्रश्नवाचक विज्ञापन मतलब ग्राहक के मन में एक क्वेश्चन अराइज कर देते हैं, ग्राहक से एक ऐसा प्रश्न पूछते हैं कि वो सोचने पर मजबूर हो जाता है कि क्या मेरे product में ऐसा है। जैसे कोलगेट, क्या आपके टूथपेस्ट में नमक है? मतलब या ग्राहक को ही सोचने पर मजबूर कर दिया कि सुबह जो मैं टूथपेस्ट करता हूं उसमें नमक है भी या नहीं। अब ग्राहक सोचेगा कि मेरे टूथपेस्ट में तो नमक नहीं है, तो किसमें है? कोलगेट में, तो मुझे अब कोलगेट लेना चाहिए। USP Based Advt मतलब उस product की यूएसपी क्या है। जैसे आपने देखा होगा मोटर व्हीकल का एक advertisement है कि ये कम पीता है, मतलब इसकी खासियत है कि इसकी एवरेज, इसके माइलेज बहुत स्ट्रांग है। तो वो लोग जो बजट कॉन्शियस होते हैं, जो फाइनेंशियली बहुत ज्यादा पैसा खर्च नहीं करना चाहते, तो सेविंग करना चाहते हैं, उन लोगों को यह दिखाया गया कि ये कम पीता है। नेक्स्ट, जैसे Emotion Based Advertisements, वहां पर कंज्यूमर के मन में ऐसे इमोशन पैदा किए जाते हैं कि उस चीज की आवश्यकता उसको फील होने लगती है। जैसे सिग्नेचर ग्लोबल, अपना घर तो अपना होता है, मतलब जो लोग अपने घर में नहीं रहते उनके मन में एक ऐसा भाव पैदा कर देना कि अपना घर तो अपना ही होता है। कुछ कंपनीज अपने product को लेके ग्राहक के मन में एक ऐसा भय, ऐसा डर पैदा करती हैं जिसकी वजह से ग्राहक को लगता है अगर मैंने ऐसा नहीं किया तो पता नहीं मेरा क्या होगा। जैसे Good Knight, Night Queen, mosquito reflectors जो कंपनीज हैं जो बनाती हैं इस तरह के product, वो कंज्यूमर के मन में कहीं ना कहीं डर पैदा करती हैं कि अगर आपने इसका इस्तेमाल नहीं किया तो डेंगू, मलेरिया, चिकनगुनिया जैसी बीमारी आपके घर में फैल जाएगी। कुछ कंपनीज लोगों की patriotic psychology, tendency and emotion से खेलकर भी अपने product को मार्केट में सेल करती हैं। जैसे टाटा नमक, देश का नमक, पतंजलि, हिंदुस्तान में हजारों लाखों product हैं जिसको पूर्ण रूप से हिंदुस्तान में ही बनाया जाता है, लेकिन उसके बावजूद भी पतंजलि ने एक एडवर्टीजमेंट किया, स्वदेशी अपनाओ देश बचाओ। कुछ कंपनीज कंपैरिजन बेस्ड एडवर्टीजमेंट करती हैं, मतलब अपने product और उससे सिमिलर प्रोडक्ट्स को एक साथ दिखा के अपने product की विशेषताओं पर ध्यान देते हुए उस product को एडवर्टाइज करती हैं। जैसे आपने देखा होगा डिटर्जेंट पाउडर की बहुत सारी कंपनीज कंपैरेटिवली दो लेडीज को एक साथ दिखाती हैं कि साधारण डिटर्जेंट में धोने पर कैसा प्रभाव होगा और सर्फ एक्सेल में कैसा होगा। कुछ कंपनीज क्रॉस promotion advertisement का इस्तेमाल भी करती हैं। ये क्रॉस promotion advertisement में उन प्रोडक्ट्स को जोड़ा जाता है जो आपस में एक दूसरे के कॉम्पिटिटर्स नहीं होते, जैसे वॉशिंग मशीन के साथ सर्फ एक्सेल। जैसे मैकडी ने कोक के साथ क्रॉस प्रमोशन किया, मतलब मैकडी के बर्गर के कॉम्बो के साथ एक कोक फ्री। तो ये जो क्रॉस प्रमोशन है, यहां पर कम बजट में दो कंपनीज आपस में मिलके एक दूसरे के product को एडवर्टाइज करती हैं। बहुत सारी कंपनी अलग-अलग फेस्टिवल पर अलग-अलग एडवर्टाइजमेंट मार्केट में निकालती हैं, जिसकी वजह से फेस्टिव टाइम पर उनकी सेल बहुत अधिक बूम हो जाती है। जैसे आपने देखा होगा कैडबरीज एक ऐसी कंपनी है जो अलग-अलग फेस्टिवल्स पर अलग-अलग एडवर्टाइजमेंट निकालती है कि इस दिवाली कुछ मीठा हो जाए। Schemes and offer based advertisement, कुछ कंपनीज हमेशा ये रिसर्च करती हैं कि कौन-कौन सी Schemes कंज्यूमर को अट्रैक्ट कर सकती है, जैसे अमेजोन महासेल, बिग बाजार महासेल, बिग बाजार बचत योजना। कुछ कंपनीज इस तरह का एडवर्टाइजमेंट डिजाइन करती हैं कि उसको किसी न किसी फन के साथ जोड़ दिया जाता है, मतलब लोग उसे एंटरटेनमेंट के लिए देखें, इस तरह से डिजाइन किया जाता है। जैसे Happydent, Happydent chewing gum की जो एडवर्टाइजमेंट है वो सारी के सारी फनी एडवर्टाइजमेंट्स हैं। फाइव स्टार चॉकलेट के advertisement, these are known as funny advertisement, ताकि कंज्यूमर के मन में एक डिफरेंट तरह की मेंटेलिटी।
पैदा कर दे। तो फ्रेंड्स, ये कुछ एग्जाम्पल थे जिसमें मैंने आपको ये बताया कि किस तरह के product के लिए कंपनीज किस तरह की एडवर्टीजमेंट डिजाइन करती हैं। आपका जो भी product या service हो, आप कमेंट बॉक्स में लिखकर हमें जरूर बताएं ताकि हमारी टीम आपको ये सजेस्ट कर पाए कि इन पूरी साइकोलॉजी में से किस तरह का एडवर्टीजमेंट आपको अपने product के लिए बनाना चाहिए। और यदि आप अपने बिजनेस को तेजी से डेवलप करना चाहते हैं और मुझसे मिलना चाहते हैं तो आप मेरी टीम को कांटेक्ट करें। मैं डॉक्टर amit maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।